अभी मैं एक ग्राम सभा में हूँ जो वहाँ पे प्रजापति जात के लोग हैं, जो कुम्हार जिसको बोला जाता है, उनके घर पे हूँ। और ये लोग काफ़ी संघर्ष करते हैं, जो दीप बनाते हैं। और इन लोगों का then है कि जब ये लोग दीप बनाते हैं तब हर सबके घर में दिवाली के टाइम पर दीप जलता है। कितना संघर्ष करते हैं, किस तरीके से ये लोग दीप बनाते हैं, मैं जानने के लिए पहुंच चुका हूं ग्राउंड लेवल पे। और फिर आज जानेंगे दीप बनाने तक की शुरुआती तौर से इसकी क्या संघर्ष रहती है, किस तरीके से दीप का निर्माण करते हैं। सबसे पहले स्वागत है, कैसे हैं, क्या हाल चाल है?
सब हाल चाल बढ़िया है।
हम्म। आप लोग दीप बनाते हैं, जरा इसके बारे में विस्तृत जानकारी मुझे दीजिए।
हाँ।
किस तरह से मिट्टी कहाँ से लेके आते हैं, मिट्टी को किस तरह से दीप बनाते हैं, दीप बनाने तक के दिवाली तक का पूरा प्रोडक्ट कैसे तैयार होता है, जरा इसके बारे में बताइए हमको।
बता दे ताकि जे पोखरी में से खन के आवल जा।
पोखरी से खन के आ, आता है उसके बाद ताल से आता है उसके बाद वही माटी हम लोग बनाते हैं। बड़ा बर्तन बनाने में जंगल से चिकनी माटी लाना पड़ता है। उसके बाद दोनों मिक्स कर कर तब बनता है। पाँच माटी लगता है उसका पेनी में अलग से माटी लगता है। फिर चिकनी माटी मिलाना पड़ता है उसमें।
अच्छा ये बताइए, हाँ ये बताइए मुझे, पांच माटी जो बोले हैं आप, कि पांच माटी कौन कौन सा माटी है?
हाँ। हाँ सुनिए देखिए पहला चिक चिकनी माटी जंगल के ओकरे बाद ताले में का माटी ओकरे बाद एगो पीला तरह से पेनी में लगाए वाला आवाला तरी ओकर तो तीन हो गई ओकरे बाद काबी से चार हो गई
हम्म, हाँ। हाँ। जी। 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 जी।
लाल मिट्टी।
जी।
ओकरे बाद पोखरी के मिट्टी पाँच मिट्टी हो गया।
जी। ये कहाँ कहाँ से मिल पाता है आप लोग को, जरा ये बताइए।
उसका कोई ठिकाना नहीं कहाँ मिलता है।
हाँ।
हाँ जहाँ मिलेगा खनाई खोदाएगा पसंद आ जाएगा उसी जगह से मिल जाएगा।
जी।
तालाब से पोखर से रोड के किनारे से जंगल से जहाँ कोड़ने में पसंद आएगा मिट्टी बस वही चालू हो जाएगा।
हम्म। अच्छा मुझे ये बताइए कि एक दिया पे कितना लागत आप लोग का लग जाता होगा?
एक दिया पर कम से कम दस रुपये का लागत लग जाता है।
जी।
बनाने में कचरने में पकाने में दस रुपया पड़ जाता है।
हम्म, ग्राम सभा में जाते हैं सेल करने, कितना में सेल कर देते हैं आप?
बस अगर हम दो रुपया मांगते हैं कोई कहता है हमसे डेढ़ रुपया में दे दो कोई कहता है एक रुपया ले लो तो ऐसे ही चलता है।
हाँ। जी।
बिरादरी में कोई सहमत नहीं है। हाँ।
हम्म, यानी एक रुपया डेढ़ रुपया आप लोग कमा पाते हैं एक दिए।
बस हम दो रुपया मांगते कोई एक ही रुपया में दे देता है।
हाँ। जी जी।
तो कैसे कमाई होगा?
अब इसके बारे में जरा हमको बताइए। ये तो है दीप हो गया, जो अयोध्या राम मंदिर पे भी दीप जला था और सबके घर में दीप जलता है, इसको मैं जानता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
जरा मुझे इसके बारे में बताइए क्या चीज़ है।
ये जाता पर क्या जैसे आदमी लड़के खेलते हैं तो उसमें धूल रखते हैं इसमें पीस
अच्छा,
अनाज रखा जाता है।
करके धूल हुए
और ये क्या चीज़ है?
धूल मिट्टी।
ये जाता है।
हाँ
हाँ,
जाता
हाँ जाता है इसमें
अच्छा, इस जाते में बच्चे
उसको बोलते
इसमें हाँ, ऐसा पीस करके इसमें डाल करके पीस करके तब उसके बाद इसमें पुरिया देते हैं लड़के लड़के।
सब, हाँ, अच्छा, इस रखने वाला चीज़ है।
हाँ रखने वाला है।
हम्म आटा रखने वाला।
तो आप सबको पता होगा पहले एक जाता चला करता था जिससे लोग अपना जो है कुछ पीस करके
हम्म।
हाँ हाँ
आटा को अपने रखते थे। ठीक उसी प्रकार से उस यादें को आज भी ताज़ा किया गया है, आज भी वो यादें हैं। उस समय में ये चक्की चलता था और इसी चक्की में लोग अपना आटा को पीसते थे और ठीक ऐसा होता था, उसमें अपना आटा को रखते थे।
हाँ
तो आज भी वो यादें हैं और बच्चे उसको खेलते हैं। इसमें बच्चे जो है कि आटे को पीसते हैं और इसमें रखते हैं, यानी कि कहेंगे कहेंगे तो आटा नहीं पीसते हैं, बच्चे सब खेलते हैं तो वो लोग धूल ही इसमें डालते हैं और पीस करके इसमें निकालते हैं, तो फिर इसको इसमें रखते हैं।
हाँ हाँ।
और ये क्या चीज़ है ये बताइए मुझे।
एक घंटा है इसमें लगेगा तो उसको ऐसे से बाजेगा ऐसे ऐसे
हाँ,
पूजा पाठ वाला है।
अच्छा अच्छा
पूजा पाठ वाला।
दीपक जलाया जाता है तब जब पूजा किया जाता है उसको
तो उसके बाद घंटी बाँध कर बजाया जाता है।
हाँ।
बजाने के बाद तब दीपक उठता है।
जी, तो ज़रा और कोई प्रोडक्ट हो लेके आइए, उसके बारे में थोड़ा मुझे बताइए।
हेलो बजानुआ ले आ जाए लोग बजाओ
हाँ, नहीं कोई प्रोडक्ट और बनाए हो नया तो उसको भी लेके आइए, मैं देखना चाहूँगा।
सब देख सब दिखा रहे हैं।
हाँ दिखाइए एक बार।
चाय पिए वाला
अब देखिए ये जो है घंटी है, जो मंदिर में आप सबको देखने को मिल जाता है कि तमाम लोग जाते हैं जब पूजा पाठ करने के लिए, अर्चना करने के लिए, तो वो लोग घंटी को पहले बजा देते हैं, फिर मंदिर में अंदर प्रवेश करते हैं, वहाँ पे पूजा करते हैं।
हाँ। हाँ।
तो वो भी प्रोडक्ट बना चुके हैं ये लोग जो है कि वो बच्चे सब घंटी को बजाएंगे और उसको जो है दिवाली में पूजा होता है, लक्ष्मी माता की पूजा होती है जो लोग कहते हैं, तो उस पूजे में इस घंटी को भी बजाया जाता है। तो बच्चे अपने भाव में, अपने अनुभव में इसको बजाते हैं और इंजॉय करते हैं।
देखिए यही यही
जो चक्की है जो है कि लाइन से चलता है और यही सरकार के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है इन लोगों को, और इससे कुछ लोगों को मिला है और बाकी सारे ऐसे तमाम लोग हैं जिनको नहीं मिला है। तो इसी से ही लोग बनाते हैं। थोड़ा सा इन लोग जो हाथ से चलाते थे काफ़ी मेहनत लगता था, थोड़ा सा सहयोग इन लोगों के लिए हुआ है।
हाँ यही मिला है।
अब ये बताइए मुझे आपकी जो आप काम कर रहे हैं मिट्टी का, इसमें कि संघर्ष तो काफ़ी लगता है, मेहनत काफ़ी लगता है, तो क्या इससे आप लोग को कुछ लाभ मिलता है, इससे संतुष्ट हैं कि नहीं है, ये बताइए।
हम्म। कोई लाभ नहीं है सिर्फ़ अपना बिज़नेस अपना धंधा है। जो जात है वही बस तपस्या है।
अच्छा, उसको आप लोग ताज़ा रख रहे हैं।
बस।
हम्म।
कहीं रहेंगे बस मालूम रहेगा हाँ पर अब जिसके घर नहीं बनता है उसको कोई जानता है प्रजापति है कुम्हार है वो तो किसी जात में भी आ जाएगा।
जी। अच्छा,
हाँ।
तो ये बताइए जब आप लोग ये मिट्टी का काम करते हैं आप सबके बच्चे क्या करते हैं? वो नहीं करते हैं लोग?
वो नहीं।
वो नहीं करेंगे।
हाँ।
हाँ कहते हैं सब जाओ तुम ही करो, हमारे मन का नहीं है।
मेहनत के हिसाब से नहीं काम
अच्छा क्यों उस लोग नहीं करेंगे जरा इसके बारे में मुझे बताइए।
मेहनत है इसमें ना, ज़्यादा मेहनत है,
अच्छा।
अब बताइए उतना उतना
सुबह उठना पड़ता है, मिट्टी बनाना पड़ता है,
हाँ।
उसको गढ़ना पड़ता है, सुखाना पड़ता है, लकड़ी लाना पड़ता है।
लोग बाहर जाने बाहर जाने के लिए इच्छुक हैं बाहर कमाते हैं।
हाँ।
इसे इतना मेहनत है।
अच्छा।
जिस दिन लगता है उस दिन मेहनत ज़्यादा रहता है। जब लगेगा सूखने तो खाना नहीं मिलता है समय से।
हाँ। तो जरा मुझे ही बताइए तमाम आप लोग मिट्टी को बर्तन बनाते हैं तो आप सबके बच्चे बनाते हैं तो वो लोग भी कमाते हैं तो क्यों नहीं वो लोग नहीं बनाते हैं?
हाँ। हाँ। मेहनत ज़्यादा है, मेहनत देखते हैं उसको कहते हैं हमारे मन का नहीं है।
अच्छा वो लोग कहाँ काम करते हैं?
बस बाहर जाएँगे
तो
बाहर जा
दिहाड़ी।
बाहर में भी तो मेहनत लगता है तो वो लोग ये काम करके क्यों नहीं कमा लेते हैं लोग?
बाहर में तो दिहाड़ी करें। तो हाथ में कनी तो नहीं लगेगा, कचरा तो नहीं लगेगा, बाहर में क्या लगेगा कोई देखने थोड़ी जाएगा।
अच्छा।
हाँ।
हाँ इसमें
अब यहाँ से विदेश जाएँगे, नारी काच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हम विदेश है ना।
अच्छा।
बस।
देखिए कैसा हमारा हाथ गोड़ हुआ है देखिए देखिए।
दिखा दीजिए एक बार इनका।
हम लोगों का यही पहचान है।
हाँ। हाँ।
हम
इसी ताव आ जाएगा, रोटी इसी हाथ से खा लेंगे,
हाँ।
हम नहा
बस चाय पानी सब पी लेंगे।
बना के नहा के
कहीं अगर लग जाएगा चोट चक्की से तो यही मलहम लगा लेंगे, फिट हो जाएगा।
अच्छा चोट लगेगा तो यही मिट्टी लगा लेंगे सही हो जाएगा।
हाँ ये बस सही हो जाता है। देखो कितना कितना कटा है इसमें, सब उसी का है, चक्की का।
अच्छा।
हाँ इसका मारा हुआ चाम नहीं मिलता है, सिर्फ मांस भर दिखाई देता है।
हाँ हाँ। अच्छा जो बच्चे हो सकता है कि वो लोगों का इससे बढ़िया इनकम ना हो पैसा नहीं कमा पाते वो लोग ऐसा भी तो हो सकता है।
तो मेहनत करेंगे तभी तो पैसा मिलेगा।
हाँ हाँ।
इतना मेहनत करना नहीं चाहते हैं सब इतना मेहनत नहीं करना चाहते। अब बताइए इतने से हम लोग माटी ले आते हैं जंगल से माटी लाते हैं वो सब से नहीं पार लगेगा लाने।
अब इतनी समय तीन बजे चार बजे जगना पड़ता है, तीन बजे चार बजे जगना पड़ता है, तब दो घंटा एक सौ दो सौ तीन सौ बन जाता है।
हाँ बोलो। हाँ। हाँ।
लाइट भग गया, बस आराम करो, फिर आएगा। अब शाम को थोड़ी मच्छर इधर नीचे हो लेते हैं।
तो सरकार से क्या मांग रखते हैं आप लोग कि कैसे आप लोग का जीवन यापन हो सके अच्छा से बाल बच्चों का पालन पोषण हो सके और बच्चे बाहर न जाएं कमाने के लिए अपने घर पे ही रोजगार मिल जाए क्या कहेंगे?
कोई रोजगार हमको चाहिए नहीं, कितना दिन चलेगा।
हाँ।
रोजगार रहेगा तो सही रहेगा ना। कहीं रो
हम्म, अगर आप लोग को रोजगार मिल जाता तो क्या क्या कर लेंगे उससे?
अरे ये भी चलेगा वो भी चलेगा।
हाँ।
हाँ ये सीजन में चलेगा वो बराबर चलेगा।
जी जी।
जैसे ये सब सीजनल सामान।
सीजनल चीज़ है ना। अब दीपावली आ गया तो बनेगा, चैत के रामनवमी आएगा तो कढ़ाई बन जाएगा।
हाँ हाँ। जी। जी।
कोई बनाएगा कोई नहीं बनाएगा, जब लकड़ी रहेगा मिट्टी रहेगा तभी तो बनाएगा,
जी जी।
नहीं रहेगा तो क्या करेगा,
जी। अगर इन लोगों को अगर इन लोगों को अगर मिट्टी न मिले तो ये लोग दीप नहीं बना पाएंगे और जब दीप नहीं बना पाएंगे तो किसी के घर में दिवाली में एक दीप भी नहीं जलेगा।
इधर उधर घूमेगा।
तो इन्हीं लोगों का then है, इतना संघर्ष और मेहनत करते हैं लोग तब जा कर के ये दीप सबके घर में जलता है और दीपा दिवाली में एक नया ही रौनक देखने को मिलता है। तो इधर दिखा दीजिए एक बार प्रोडक्ट है जो तमाम बन रहा है इधर अ, देखिए और चाची जी बना रहे हैं किस तरह से उसको अ, छेद छेद करके।
आ, उसके बाद उधर दिखा दीजिए एक बार, ये जो है सरकार का एक दिया हुआ तोहफा है यूँ कहेंगे तो। आ, उधर भी दिखा दीजिए कितना दीप उप है बना हुआ है। और मैं दिखाने का प्रयास कर रहा था, इधर आया ग्राम सभा में और जहाँ पे कुम्हार प्रजापति जात के लोग होते हैं उनका संघर्ष दिखाया। कैसा लगा है आप सबको इनका संघर्ष कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं हूं Rakesh Chaudhary, आप देख रहे थे एक्सप्रेस पब्लिक न्यूज़। जय हिंद।